आपकी पोएम है लेसन नमर एट दास्वें यह आर एल स्टेवेंसन के दवारा लिखी हुई कई पोएम उनों ने लिखी तो उसमें से एक उसका हिस्सा है जूले के बारे में कभी ने अपने विचार अपने भाव पर कटी हैं इसमें आपने जानना है कि आपने पार्क में दे जोला होता है वो किस परकार से डिफरेंट होता है वो आप अपना एक्सकीरियस करके देख सकते हैं बाकि जो कभी ने अभी पता है मैं स्क्रीन के लाकर के आपको उसको एक-एक लाइन की टांसलेसिं करके आपको समझाऊंगो यह है आपके सामने पर आर एल स्टेवेंसन के दवारा लिख्यू ही एक बहतरी पोएम आपको कैसा लगता है आप जूले पे जब ऊपर जाते हैं अप इन दा एर सो बलू जब हवा में आप नेली आसमान में खो जाते तो कैसा लगता है ओ आइडू थिंग इडिस प्लिजेंटेस्ट थिंग अरे हां मुझे तो लगता है कि बहुत ही सुख़द बहुत ही प्लिजेंट कर देवाने वाले जो चीज है ओ है एवर एच आई केंडू यहां तक कि बच्चा भी इस काम को कर सकता है कभी कहता है अप इंदा एर एर एंड ओर दा वोल हवा में उपर और दिवार के उपर से जब जूले जूलते हैं अई I can see so white जब तक कि मैं बहुत मतलोग एक खुला मैदान एक फैली हुई जगे नहीं दिखाई देते मन दिवार के उपर से जूला जूलेंगे जब आप जूले पे बहुत उचाई पर होते हैं तो बहुत दूर-दूर की बहुत फैला हुआ बहुत बड़ा एरिया आप देख पाते हैं रिवर एंड ट्रीज गिसमें कवे ने दर्साया है जब जोले पे उपर जाते हैं तो रिवर जो पेड़ हैं वो भी नजर आते हैं and cattle and all over the countryside और पसू भी नजर आते हैं और उसे भी सहर के बाहर की गरामिन परिवेज की तरफ की सीमाओ पर उसे भी चीजे भी नजर आते हैं जिब हम जूले पर काफी उपर होते हैं तिल आई लुक डाउन ओन दा ग्रीन गार्डन जब तक कि हम नीचे ग्रीन गार्डन पर नहीं देख लेते हैं डाउन ओन दा रोफ सो ब्राउन तो हमारे जो रूफ एच्छत है वो बड़ी ब्राउन नजर आती है आप इन दा एयर आई गो फ्लाइं अगीन आप इन दा एयर एंट आउन दोवारा से फ्लाइंग करते हैं उपर जाते हैं दोवारा से फिर नीच जाते हैं तो कभी ने एक छोटी सी पोएम के दोवारा एक बच्चे की तरह जो बच्चे की फीलिंग होती है अपने बच्चे की तरह अपने भाव पर कटकिये हैं कि बच्चों को जब जोला जोलते हैं, बहुत सभी बच्चों को पसंद आता है, और जोला जोलते देफ़र उनको क्या-क्या दिखाई देता है, दूर-दूर तक का नजर आता है, खोले आसमान में, नीले आसमान में खो जाते हैं, और बहुत दूर-दूर कम को नजर आता है, तो ये एक छोटी सी पोएम थी जो आरल स्टेवेंसन की है ये अभी सभी बच्चों को पसंद आई होगी Thank you very much